नमस्कार, संसर्ट टीवी के विशेशकार कमदालो मेकर्स में आपका स्वागत है मैं हूँ पवन कुमार शर्मा भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोगतंतर है और हमारी संसर्ट देश की सबसे बड़ी पंचायत इस पंचायत से देश की जनता की उमीदे जुड़ी हुई है और इन उमीदों को पूरा करते हैं हमारे जन प्रिदिनिधी हमारे संसर्ट यानि लॉगमेकर्स एक ऐसे ही उच सदन के सांसद हमारे साथ है जुगल सिंग लोखंडवाला जी जो राज्यसभा में गुजरात का प्रतित्व करते हैं लोखंडवाला जी संसर्टी में बहुत दो स्वागत आपका मेरा पहला सवाल आपसे ही आप राज्यसभा में प्रतित्व करते हैं गुजरात का क्या सोच के आये थे और जनता के प्रति क्या सोच रखते हैं आप क्या कुछ करने का आपका इरादा है जनता के लिए कुछ सोच के तो नहीं पर इतना जरूर था कि ज्यादा से ज्यादा जनता का कुछ न कुछ काम हम लोग कर सके जिससे जनता के लिए जो इस देश के अंदर जिस तरह पहले की जो सरकारे जो काम कर रही थी और आज की जो सरकार जो काम कर रही है उसको विजन के तोर पे आज व जोड़ना था, वो सोच के आये थे हम लोग। जो हमारा कामकाश है, उसमें आपका योगदान रहा, ऐसे कौन-कौन से बड़े बिल आपको द्यान आते हैं, जिन पर आपने चर्चा में हिस्सा लिया, और आपने भी जनता की जो अकांक्षा हैं थी, उनको पूरा करने की कोशिश की। और उसको जहन में रखते हुए, मैंने काफी सारे जनता के लिए, हमारे गुजरात के लिए और पूरे देश के लिए, समुद्र के आसपास का डेवलोपिंग और समुद्र के मार्क से बैपार कैसे हो, और कैसे ज़्यादा से ज़्यादा लोग उससे फाइदा उठाए, उस तरह का एक जो था, उस स्वधन के अंदर उसमें मैंने हिस्सा लिया था, और काफी सारा उसके अंदर मुझे अच्छा भी लगा था क्योंकि मैं उन्हों जन्ता की आवाज उठा पाया था, दूसरा जो था, जैसे मैंने बताया कि एक रेल्वे के बारे में, रेल्वे का काफी सारा वहां पे पोटेंशल मानेनीय प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी जी की जो सोच है, उसको बढ़ावा देते ज़ादा से ज़्यादा सब लोगों को मिले, वो उस चर्चा में भी मैंने भाग लिया था, वैसे तो काफी सारे एविएशन के अंदर भी मैंने लिया हुआ है, कई और चीजों के अंदर जो रोजानी चीज रहती है, उसमें भी मैंने पार्टिशिपिइट किया हुआ है, एक सांसत के तौर पे लुखनवाला जी आपको प्रशनकाल के दौरान शुन्यकाल के दौरान और नियम 370 के अंतरगत मामने रखने का मौका मिलता है और आपने बहुत सारे मुद्दे रखे भी हैं ऐसे कौन से बड़े सवाल मुद्दे आपने रखे और उसका फायदा जो है वो देश की जनता को, गुजञात की जनता को हो गया दिके वो काफी सारे, बहुत सारे हम लोग Zero Hour Special Mention में Mention करते हैं उसके अंदर हमारी जो था कि, जो दूद से बनी हुई मिलावट की चीज़े जो है उसके बारे में मैंने एक question खड़ा किया था और उसके तहद काफी सारे वहाँ पे action भी government ने लिया और उसके हमको result भी मिला था दूसरा हमारा एक था की railway के बारे में की वहाँ पे एक जो railway जो थी जो हमारे मैसाना इसे लगके जो हमारा माउंट अबू तक जो जाती थी तो उस railway के regarding हम लोग काफी बार उनको कहे चिके थे प्रधान मंतरी जी की भी एक इच्छा थी कि वो railway बने जो railway एमदाबाद मैसाना बदनगर बदनगर हो कैसे अमबाजी टेंपल हमारा जो है वहाँ चार जाए उसके बाद आगे आबू रोड तक मतलब एक फूरा लोगों को सुविदाय मिले स्पिरिशल के लिए भी मिले लोगों को वहाँ पे आध्यात्मी के लिए भी दर्शन वगिरा भी अमबाजी टेंपल में जा सके उस तरह का वो एक था और वो एक अच्छी तरह आज की तारिक में वो प्रोसेसिंग में है वो प और राजय सबा सांसत होने के नाते तो पूरा गुजरात आपता कारेक शित्र है वहाँ पे आप काम करते रहते हैं ऐसे कुछ इनिशेटिव आपकी तरफ से पहल जो जनता के लिए चाहे वो शिक्षा का मामला हो चाहे वो मेडिकल का मामला हो उस दिशा में आप कर रहे हैं और जो गुजरात की जनता है उनको वो फाइदा मिल रहा है सीधा उसका ऐसी कुछ पहल आपकी तरफ से मैं हाली में बात करूँगा कि चिकिट्सा के अंदर शायद ही मैं ऐसा एक मेंबर आप पार्लामेंट हूँ कि जिसने मेंने 81 बार ब्लड डॉनेट किया है और दूसरा जो है कि मेरे क्षेत्रके में अंदर हाली में थोड़े दिन पहले ही मेरे जहां में रहता हूँ वो मैसा जिल्ला के अंदर मैंने 26 जितनी एंबुलेंस वगएरा हाली में दी है मतलब पूरे वहां पे पी एचसी सेंटर जितने भी है उसके अंदर सब को अंदर मैंने एंबुलेंस दी है मेरे क्षेत्र में तो दी है पास अगल बगल में भी कि हमारा पार्टन जिल्ला जो आता है उसके अंदर भी मैंने एक आठ, आठ से गयरा जितनी दी है, पास में दूसरे बगल में भी गाधी नगर आता है, उसमें भी एट जितनी, आठ जितनी मैंने अम्बिलेंस वहाँ दी है, तो मुझे अच्छा लगता है कि चिकित्सा के, क्योंके आम आदमी, क्योंके पीछ सी से प्रभावीत करता है, तो मुझे अच्छा लगा है कि चिकित्सा में हम कुछ कर सकते हैं, और मेरा जो गोल रहता है, वो मैं पढ़ाई शिक्षा के और उसमें भी बच्चिया, क्योंके मैं जो समुदाई से आता हूं, वो समुदाई के अंदर हमारी लड़किया को कम बढ़ हाले में तो बहुत अच्छा पोग्रेस हुआ है, लड़के लड़किया सब पढ़ते हैं, पर पहले कम बढ़ाते थे, तो उसके अंदर में ज्यादा तजबू देता हूं, स्कूल, कॉलेज के अंदर भी जितना हो सके, मेरी और प्रसनल डॉनेशन भी मैं करता हूं, तो ज् ऐसे ही देश के मुद्दे हैं, कुछ solve हो गये और कुछ solve होने चीए, आपको क्या लगता है, के देश के बड़े मुद्दे क्या है, देश की जो उच सदन है खासकर राज्यसबा पर इसकुषिन होनी चीए, क्योंकि कई बार शोर श्राबा और जो बैवधान है वो तो हमें सदन है देश का जनता की कौन सी समस्याओं को वहां रखा जाना चीए डिसकस होना चीए आपकी नजर के यह बहुत अच्छा शवाल है आपका क्योंकि अब हम लोग एक नए जमाने नए भारत की और चल रहे हैं और माननिय प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी जी की जो सोच है ह हर जगह पे हर शेत्र में हर एक शेत्र में ज्यादा से ज्यादा विकास हो उन्ड़ती हो प्रगती हो इस तरह का जो चल रहा है इसके अंदर मेरा तो जो जो द्यान गया है उसमें अगर हमारा हडल कुझ है तो आबादी है क्योंकि हमारे पास जगह कम है और आबादी ज्या हर एक चीज आज की तारिफ में हम पहुंचा तो रहे हैं पर आबादी ज्यादा होनी की वज़ा से कम पहुंचा रहे हैं या तो कम देते हैं आप कहने हैं कि जनसंख्या नियंतर्ण विदेग आना चीए तो मैं तो कहूंगा कि 100% आना चीए जिससे क्या है कि हमारे देश की आबादी कंट्रोल हो और हमारी देश के लिए आगे उन्नती क्योंकि जो आने वाली पेडी है नशल है उनके लिए भी कुछ छोड़के जाना ह हमें तो ये तो आना ही चीए है लोखहंड़वाला जी एक सांस दोने के साथ ये अप समाने नागरेण देश के हरेंगा एक ड्रीम प्रोजेक्ट रहता है एक वीजन रहता है वीजन रहता है यह जरूर करूँगा आ ये बचा हुआ है और यह जरूरर करूंगा जूगल सी लोखनडवाला-जी का क्या विजन है क्या ट्रीम प्रोजेक्ट यह करूगा जूरू करूंगा यह रह गया करना है तर्फ dream project वो है कि नौर्थ गुजरात में वैसे मैसाना या तो मैसाने के आसपास airport बनाने का मेरा एक dream है कि वहाँ पे क्योंकि हमारे जो उतरी जो हमारा है उस साइड काफी सारी industries है काफी सारे लोग फॉरेंस में रहते हैं और काफी सारे developing भी है तो वहाँ पे अगर airport बने क्योंकि spiritual भी आ जाता है इर्द गिर्द में हैं काफी सारे देखने की चीजे जो है वो टूरिजम के लिए भी बहुत अच्छी चीज है तो वो मेरे एक dream project कि कभी न कभी मुझे मुझे मौका मिला मैं वैसे हाली में तो प्रायाश करता मेरा एक dream project है तो राजसबा सांसद जुगल सिंग लोखंडवाला जी आश्वस्त कर रहे हैं महसाना की जनता को गुझात की जनता को के महसाना में भी airport बनेगा गुझात जिस तर्श पर आगे बढ़ रहा है सारी जो तमाम आधुनिक सुगधाएं पूरे गुझात में वो महसाना में भी होंगी ऐसा आश्वस्त कर रहे हैं जुगल सिंग लोखंडवाला जी आपने राजसबा हमारे संसद टीवी के लिए एक राजसबा सांस करम में बनाते हैं जरूर से देखेगा दन्यवाद